दोस्तों, suzlon energy की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज पॉजिटिव ट्रेडिंग हो रही है। आप देख सकते हो कि बाजार में तो ज़बरदस्त गिरावट है, उसके बावजूद भी सुजलॉन में काफ़ी अच्छी खरीदारी हो रही है। इसके पीछे वजह यह है कि सुजलॉन बहुत ज़्यादा मजबूत हो चुका है स्टॉक। आप समझ सकते हो कि इस तेज़ी के पीछे वजह है कि सुजलॉन का कामकाज पटरी पे आ चुका है, रिजल्ट अब क्वार्टर टू का आने वाला है। आप ये देख ही सकते हो कि पिछले रिजल्ट काफ़ी शानदार रहे थे और सबसे जो बड़ी बात है कि कंपनी पूरे कर्ज से बाहर निकल चुकी है और अपने गिरवी शेयरों को भी छुड़ा है। तो इन सारी बातों का पॉजिटिव इफेक्ट देखने को मिल रहा है और ऐसे में आने वाले समय इसमें एक लंबी तेजी के लिए स्टॉक तैयार हो रहा है, लेकिन बाजार में गिरावट का दौर जारी है। अब आगे की बाजार की क्या संभावना है और वर्ल्ड बैंक की तरफ से क्या चेतावनी दी गई है बाजार को लेकर, अगर आपको जाना है तो ये वीडियो ऑलरेडी पहले हमने डाला है सुजलॉन से पहले, वो जाके जरूर देखें। बाजार की रणनीति आगे की क्या हो सकती है उसमें आपको अच्छे से जानकारी मिल जाएगी, तो वीडियो जाके जरूर देखें। बाजार में बहुत ज़बरदस्त गिरावट हो रही है, हमने देखा है परसों साढ़े आठ सौ पॉइंट की गिरावट थी और आज भी लगभग चार सौ पाँच सौ पॉइंट की गिरावट दिखाई दे रही है। तो क्या इतनी बड़ी गिरावट में हमें निवेश करना चाहिए या फिर इस समय प्रॉफिट बुक करके निकल जाना चाहिए? क्या है आगे की संभावना, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बाजार की बात करें तो आज B S E Sensex 64,153 के स्तर पर अभी तीन बजे के आसपास का टाइम है, 418 पॉइंट की गिरावट है, यानी 0.65% की गिरावट है बी एस ई सेंसेक्स में। वैसे आज बाजार की शुरुआत पॉजिटिव हुई थी, लेकिन कुछ समय के बाद ही बाजार में गिरावट का दौर शुरू हुआ और काफ़ी ज़बरदस्त गिरावट भी हुई। इंट्राडे में तो आज देखें तो इसने 64,000 के स्तर को भी आज तोड़ दिया और बहुत ज़बरदस्त गिरावट का माहौल बना, लेकिन निचले लेवल से कुछ रिकवरी देखने को मिली। जैसे कि हमने ऑलरेडी डिस्कस भी किया है कल के वीडियो में कि भले ही परसों बहुत भारी गिरावट हुई हो, लेकिन उतनी बड़ी गिरावट के बावजूद भी एफ आई और डी आई ने बाजार में खरीदारी की है। मतलब बड़े इन्वेस्टर तो इस लेवल पे खरीदारी करें। ये जो बिकवाली हो रही है रिटेल इन्वेस्टर की तरफ से हो रही है। वैसे आज निफ्टी एनर्जी में भी गिरावट है, 26,361 के स्तर पे 88 पॉइंट की गिरावट है, यानी 0.33% की गिरावट है निफ्टी एनर्जी में। और इसी वजह से सुजलॉन में तेज़ी बड़ी नहीं बन पा रही है, वरना आज अपर सर्किट की संभावना बनी थी, लेकिन बाजार की गिरावट की वजह से यहाँ पे तेज़ी वन परसेंट के आसपास ही है। तो देख सकते हो स्टॉक की शुरुआत 32.10 पर हुई, तो शुरुआत पॉजिटिव हुई क्योंकि क्लोजिंग थी परसों की 31.80 की और हाई 33.10 का बना, लो है 30.30 का। तो आप देख सकते हो कि आज इंट्राडे में गिरावट भी हुई, लेकिन निचले लेवल से फिर खरीदारी शुरू हुई और आप देख सकते हो कि स्टॉक इस समय 32.15 के आसपास है, जहाँ पे 1.10% की तेज़ी है। वैसे इसने अभी फ़िलहाल 52 वीक का जो इसका नया हाई बनाया था वो 34 के आसपास का था, आप देख ही सकते हो।
थर्टी फोर वन जीरो का इसने अभी रिसेंटली हाई बनाया, उस हिसाब से लगभग अभी देखें तो आपको यहाँ पे दो रुपये नीचे स्टॉक दिखाई देगा। वैसे इसने काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया है। इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो सत्रह अक्टूबर को स्टॉक 29.50 के आसपास था, फाइव परसेंट का अपर सर्किट लगा था। अठारह अक्टूबर की बात करें स्टॉक की क्लोजिंग 30.95 के आसपास है, जहाँ पे फाइव परसेंट का फिर से अपर सर्किट लगा। और 19 अक्टूबर की बात करें स्टॉक की क्लोजिंग 31.60 के आसपास रही, जहाँ पे 2.1 परसेंट की तेज़ी बनी। और 20 अक्टूबर की बात करें तो 32.50 के आसपास क्लोजिंग थी, जहाँ पे 2.8 परसेंट की गिरावट थी। कल की बात करें यानी परसों तेईस अक्टूबर की 31.80 के आसपास क्लोजिंग थी, जहाँ पे 2.2 परसेंट की गिरावट हुई। तो ये क्लियरली आप समझ सकते हो कि साढ़े आठ सौ पॉइंट की भारी गिरावट में भी लोअर सर्किट नहीं लगा। इसका मतलब ये है कि सुजलॉन में काफ़ी अच्छी खरीदारी हो रही है और ये स्टॉक ऑलरेडी मल्टीबैगर रिटर्न दे चुका है। पिछले एक साल में ही देखें तो स्टॉक ने 269 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, लेकिन सिक्स मंथ के हिसाब से तो इसने 302 परसेंट का बम्प रिटर्न दे दिया है। यानी आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो दो गुना नहीं बल्कि तीन गुना से ज़्यादा हुआ है। काफ़ी शानदार इसने रिटर्न दिया है। सिर्फ थ्री मंथ में ही देखें तो सिक्सटी थ्री परसेंट की शानदार तेज़ी बनी है स्टॉक की। वन मंथ के हिसाब से भी देखें तो ट्वेंटी सेवन परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है। वन वीक के हिसाब से थर्टीन परसेंट की तेज़ी है। ओवरऑल इसका रिटर्न पूरा का पूरा पॉजिटिव है, कहीं पर कोई कमजोरी दिखाई नहीं दे रही है। अब इसके बीच में मार्केट एक्सपर्ट काफ़ी ज़्यादा बुलिश है सुजलॉन को लेकर और आने वाले इसमें सुजलॉन की संभावना बनने की स्टॉक फोर्टी तक जा सकता है। तो यहाँ पे देखो कि स्टॉक्स बॉक्स के पार्थ शाह का कहना है कि स्टॉक में अभी इस करंट लेवल से भी ट्वेंटी परसेंट की अपसाइड देखने को मिल सकती है। कंपनी की ऑर्डर बुक लगातार मजबूत बन रही है। 201.6 मेगावाट का एक बड़ा प्रोजेक्ट मिल गया, इनको टेक ग्रीन की तरफ से मिला। इस तरह से काफ़ी बड़े बड़े ऑर्डर इस समय प्रोजेक्ट कंपनी के पास है, लगातार मिल रहे हैं। कंपनी के पास जितने ऑर्डर है वो आने वाले आप देख सकते हो कि कम से कम दो साल तक आराम से कंपनी उसको पूरा कर सकती है। और देख सकते हो कि इसकी वजह से इनकी प्रॉफिट में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हो सकता है। इसके अलावा कंपनी ने अपने कर्ज को चुका दिया है क्यूआईपी के माध्यम से, जो फंड रेज किया टू थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का, उसमें से पंद्रह सौ करोड़ का उन्होंने अपने कर्ज चुकाने में इस्तेमाल किया, जिससे कंपनी देख सकते हो कर्ज मुक्त हो गई और साथ में अपने गिरवी शेयरों को भी छुड़ा लिया। लगभग हंड्रेड परसेंट शेयर गिरवी थे, वो सारे के सारे इन्होंने छुड़ा लिए। ऐसे में आप समझ सकते हो सुजलॉन मजबूत हो चुके हैं। एक बड़ी रिपोर्ट और निकल के आ रही है, यह आई ए की रिपोर्ट है और आप देख सकते हो कि इंटरनेशनल energy एजेंसी का कहना है कि आने वाले समय 2030 तक जो फॉसिल फ्यूल की डिमांड है वो पिक पर होगी, क्योंकि जिस तरह से देखें तो इस समय ग्रीन एनर्जी को प्रमोट भी किया जा रहा है, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी जिस तरह से कैपेसिटी को बढ़ाना ज़रूरी है क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ रहा है और ऐसे में आने वाले समय में ये आप देख सकते हो कि फॉसिल फ्यूल्स की जो डिमांड है पीक पे आ जाएगी। इसके अलावा देखें तो 50% तक जो योगदान है वो ग्रीन एनर्जी का होगा, जो फिलहाल आप देखें तो 30% के आसपास है। आने वाले 2030 तक ये 50% तक पहुंच जाएगा, यानी आने वाले समय में और तेज़ी से ग्रीन एनर्जी का इस्तेमाल शुरू होगा।
वैसे सरकार ने भी इसलिए ग्रीन ओपन एक्सेस सिस्टम शुरू कर दिया है, जिसके तहत अब मैंडेटरी कर दिया कि कोई भी बड़ी बड़ी कंपनियों में उनको ग्रीन एनर्जी का थोड़ा सा इस्तेमाल करना होगा। साथ में जितनी डिस्कॉम है उनसे भी अब ये आप डिमांड कर सकते हैं कि आपको ग्रीन एनर्जी का यूज़ करने के लिए वो दे और उनको देनी होगी। तो आप समझ सकते हो इससे आपको कार्बन क्रेडिट पॉलिसी का फ़ायदा भी मिलेगा और आपको बहुत सारा बेनिफिट होगा। तो ऐसे में आने वाले समय सरकार जिससे प्रमोट कर रही है, जिस से सब्सिडी दे रही है, पीएलआई स्कीम का बेनिफिट दे रही है, इस सेक्टर में आने वाले समय एकदम शानदार तेज़ी बन सकती है। ऐसे में यह सुजलॉन आने वाले समय एक बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है। तो निवेश का जरिया है, अच्छा इस समय आपको खरीदारी करनी चाहिए। अगर आप इसकी पेयर कंपनियों को देखें तो उनके मुकाबले इसने सबसे शानदार रिटर्न दिया है। अगर हम वन मंथ की बात करें, suzlon energy ने नाइनटीन परसेंट की तेज़ी बताई है, जबकि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स ने पॉइंट थ्री टू परसेंट की गिरावट बताई है। भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड की फोर पॉइंट वन एट परसेंट की तेज़ी बनी है। भारत डायनामिक की बात करें तो four point nine six percent गिरा। लक्ष्मी मशीन की बात करें तो three point five six percent की गिरावट हुई। Praj industries six point eight four percent दौड़ा। टीटागढ़ रेल सिस्टम की बात करें तो पॉइंट फोर फोर परसेंट की तेज़ी बनी और बी एम एल में पॉइंट एट सेवन परसेंट की तेज़ी है। तो सबसे शानदार प्रदर्शन आपको सुजलॉन करता हुआ दिखाई देगा। अगर हम थ्री मंथ की भी बात करें तो सुजलॉन ने फिफ्टी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, जबकि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स में टू परसेंट की तेज़ी बनी है। भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड यानी भेल में थर्टी एट परसेंट की तेज़ी बनी है और भारत डायनामिक सिक्सटीन परसेंट गिरा है। लक्ष्मी मशीन वर्क्स में अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको थ्री परसेंट की तेज़ी दिखाई देगी। प्राज इंडस्ट्रीज में फोर्टी फाइव परसेंट की अच्छी तेज़ी बनी है और टीटागढ़ रेल सिस्टम में फोर्टी सेवन परसेंट की तेज़ी है। बी ई एम एल में फोर्टी एट परसेंट की तेज़ी है। तो ये रिटर्न जो देखें तो आप सुजलॉन का सबसे ज़्यादा दिखाई देगा। नंबर दो पे आपको बी ई एम एल दिखाई देगी। और इसी तरह से अगर हम यहाँ पे अगर हम तो सिक्स मंथ के हिसाब से सुजलॉन का return two hundred thirty five percent positive है और ये इन पेयर कंपनियों में सबसे ज़्यादा है। नंबर दो पे आपको टीटागढ़ रेल का दिखाई देगा, one hundred sixty four percent का इसने पॉजिटिव रिटर्न दिया है। तो बिल्कुल विनर आपको सुजलॉन दिखाई देगा। अगर हम वन ईयर की भी बात करें तो suzlon energy ने 290 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, लेकिन यहाँ पे विनर आपको टीटागढ़ रेल सिस्टम दिखाई देगा जिसका रिटर्न 389 परसेंट पॉजिटिव है और नंबर दो पे सुजलॉन है। तो वन ईयर के हिसाब से सबसे शानदार रिटर्न देने वाली अगर कोई शेयर है तो वो टीटागढ़ रेल है। नंबर दो पे सुजलॉन है। बाकी सिक्स मंथ, थ्री मंथ और वन मंथ के हिसाब से देखें तो जो रिटर्न है वो सुजलॉन का ही बेहतर है। अब यहाँ पे कुछ बड़े म्यूचुअल फंड ने जम के खरीदारी भी की है, आप ये देख सकते हो। 361 फोकस इक्विटी डायरेक्ट ने यहाँ पे 127 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। उनकी holding 4.02 percent month on month basis पे बढ़ी है। बंधन फ्लेक्सी के अपने यहाँ पे 122 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। ICICI Pru mid cap direct ने भी 88 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके अलावा HDFC large and mid cap ने यहाँ पे 88 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके अलावा इन्वेस्को इंडिया कॉन्ट्रा डायरेक्ट ने 87 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, 14.20 परसेंट की उनकी holding month on month basis पे बढ़ी है। बंधन स्टर्लिंग वैल्यू ने भी यहाँ पे 86 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। यूटीआई वैल्यू डायरेक्ट ने 78 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन उनकी holding 10 percent month on month basis पे घटी है।
उसके अलावा ICICI Pru multi cap direct ने यहाँ पे 73 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके अलावा बंधन टैक्स एडवांटेज ने यहाँ पे 64 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। H D F C multi cap ने 58 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। तो देख सकते हो कि इंडिया के बड़े बड़े म्यूचुअल फंड जम के खरीदारी कर रहे हैं और दूसरे एफआई की तरफ से भी अच्छा खासा निवेश हो रहा है। ऐसे में लॉन्ग टर्म के नज़रिए के साथ आप निवेश कर सकते हैं। अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं और आपको अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है तो प्रॉफिट बुक भी कर सकते हैं, क्योंकि बाजार के सेंटीमेंट इस समय बिगड़े हुए हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस से भी ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जो कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.